लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस के लिए कांग्रेस का घोषणा पत्र जारी हो चुका है और इस घोषणा पत्र को पार्टी ने जन आवाज का नाम दिया और इसके मुख्य पृष्ठ पर लिखा था, हम निभाएंगे। घोषणा पत्र जारी होने के दौरान पार्टी के अध्यक्ष राहुल गांधी, यूपी अध्यक्ष सोनिया गांधी, कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी के अलावा राजस्थान के C M Ashok Gehlot, deputy C M Sachin Pilot सभी तमाम बड़े नेता मंच पर मौजूद दिखे। और कांग्रेस ने अपने वादों का पिटारा आखिरकार खोल ही दिया, जिसका इंतजार पूरे भारत की जनता को था। दो हज़ार उन्नीस के लिए कांग्रेस के विजयी वादे और पांच थीम यहां पर जो विशेष तौर पर राहुल गांधी ने फोकस करके कही, रोजगार को लेकर, न्याय योजना को लेकर, गरीबी को लेकर, किसानों को लेकर। जी हां, हमारे घोषणा पत्र में पांच थीम है। कांग्रेस राहुल गांधी ने यहां अपने वादों के जरिए दो हज़ार उन्नीस का कांग्रेस घोषणा पत्र का पिटारा खोल दिया। लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस का दंगल शुरू हो चुका है और इसी के तहत अहम घोषणा पत्र कांग्रेस का जारी हो चुका है। कांग्रेस ने जहां न्याय योजना के तहत हर गरीब परिवार को प्रतिवर्ष बहत्तर हजार रुपए देने का वायदा किया और साथ ही सरकारी नौकरियां सरकार बनते ही छह महीने में बाईस लाख सरकारी नौकरियां देने का वादा किया और साथ ही ये भी कहा कि मार्च दो हज़ार बीस तक कांग्रेस ग्राम पंचायतों में पंद्रह लाख नौकरियां देंगी। और साथ ही ये भी कि तीन साल तक बिना किसी परमिशन के, बिना किसी बिजनेस को रजिस्टर करवाए हुए भारत का हर नागरिक अपना खुद का बिजनेस कर सकता है। और साथ ही इसी खबर पर विस्तार से जानकारी देने के लिए राजनीतिक विश्लेषक हमारे साथ अनिल लोढ़ा जी फोन लाइन पे मौजूद है। अनिल जी, आखिरकार लोकसभा चुनाव के मद्देनजर कांग्रेस का पिटारा यानी कि हम निभाएंगे का घोषणा पत्र जिसका नाम है जन आवाज खुल चुका है और कुछ मुख्य बिंदुओं पर फोकस किया गया, रोजगार, गरीबी, किसानों को लेकर।
ज्योति, ये bjp का जो फोकस है देशभक्ति पर,
जी
पाकिस्तान पर, आतंक पर, इससे दूसरे मुद्दों की तरफ ध्यान ले जाने की कोशिश है। जो देश के मुद्दे हैं, गरीबी, बेरोजगारी और किसानों की कर्ज के हालात, इन पर फोकस करने की कोशिश की है कांग्रेस ने।
जी।
और कांग्रेस ने कुछ मुद्दे उठाकर सामने रख दिए हैं, खासतौर पर बेरोजगारों को रोजगार और गरीबों को जीवन जीने के लायक बनाना, ये महत्वपूर्ण है। स्वाभिमान और स्वरोजगार और इनको रोजगार देने वालों को भी सम्मान देना, उनका भी साथ। तो ये चुनाव के फोकस को शिफ्ट करना चाहती है कांग्रेस
जी।
और फोकस की शिफ्टिंग करके वो क्या करेगी इस पर बहस करना चाहती है। क्या करने का वादा पिछली बार किया था bjp ने और कर पाई नहीं कर पाई, इस पे मुद्दे को ले आना चाहती चुनाव के। तो जहां bjp एक तरफ सर्जिकल स्ट्राइक, आतंकवाद, पाकिस्तान और आकाश में जाकर हमने सैटेलाइट को उड़ा दिया, इस देश के गर्व और देशभक्ति को मुद्दा बना रही है, वहां कांग्रेस ने इस जन आवाज के जरिए जो घोषणा पत्र को नाम दिया गया है, जनता की उन आवाज उस आवाज को उठाने की कोशिश की गई है जो धरातल के मुद्दे हैं।
जी।
इनमें खास तौर पर रोटी, कपड़ा और मकान, हाथ को रोजगार और जीने के लिए स्वाभिमान, सम्मान,
जी,
इस सब की पटकथा लिखने की कोशिश की गई है।
जी।
और राज आएगा कि नहीं आएगा और आएगा तो इसको कितना कर पाएंगे, ये तो बाद में चर्चा का विषय है। लेकिन अगर इस पर बहस होती है, इस घोषणा पत्र पर जिसे जन आवाज कहा गया है, तो शायद देश का ध्यान उन मुद्दों की ओर जाए जो मुद्दे इस वक्त नेपथ्य में चले गए हैं और जिन मुद्दों पर इस वक्त चर्चा नहीं हो रही। कांग्रेस का फोकस यही है कि इन मुद्दों पर भी चर्चा हो जाए, गरीबों पे हो जाए, बेरोजगारों पर हो जाए और किसानों पर हो जाए। जी।
अनिल जी, आपने बहुत सही कहा, कांग्रेस ने हर वर्ग का खास ख्याल रखा है, गरीबों का भी, युवाओं के रोजगार को लेकर भी, और भले ही वो रोजगार युवाओं को देना हो, ग्राम पंचायत में देना हो, हर तरह के विशेष ख्याल रखा। लेकिन एक बहुत बड़ी जो कांग्रेस के अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा कि अपने आप में एक ऐतिहासिक वायदा होगा कि किसी भी किसान को कर्ज नहीं चुकाने पर उस पर कोई भी तरह का आपराधिक मामला दर्ज नहीं होगा। यानी कि कोई भी अगर जमीन पे लोन लेता है तो उसकी जमीन कुर्क नहीं की जाएगी, बल्कि आपराधिक मामला दर्ज नहीं होगा, क्योंकि जब करोड़पतियों को लोन देने के भागने के बाद सरकार कुछ नहीं कर पाई तो आखिर किसानों के लिए ये रवैया क्यों नहीं अपनाया जा सकता? ये विशेष राहुल गांधी ने अपने मैनिफेस्टो के जरिए कही। तो इस पर आपकी क्या राय है, क्या ये सही होगा?
देखिए, ये चूंकि भारत गांव का देश है, किसानों का देश है और किसान बहुत बदहाली की स्थिति में जी रहा है, इसलिए किसान को राहत देने के लिए सारे दल उतारू रहते हैं और उनका वोट ही निर्णायक वोट होगा। जी।
और जी साथ ही एक बड़ा मुद्दा यहाँ ये भी कि रोजगार उपलब्ध करवाएगी, अगले छह महीनों में बाईस लाख सरकारी नौकरियां देश के युवाओं को उपलब्ध करवाएगी। जिस तरह से पीएम modi लगातार वायदे कर रहे थे कि हर साल दो करोड़ युवाओं को रोजगार मिलेगा, तो पांच सालों में इस हिसाब से दस करोड़ युवाओं को अब तक रोजगार मिल जाना चाहिए था, जो नहीं मिला। और इसी को लेकर कांग्रेस ने एक विशेष, इस पर आपकी क्या राय है?
यहाँ तो उसको मुद्दा बनाना चाहते हैं चुनाव में, बेरोजगारी को मुद्दा बनाना चाहते हैं, रोजगार कैसे उपलब्ध कराएंगे, कितने उपलब्ध कराएंगे, इसको मुद्दा बनाना चाहते हैं। देखिए, अगर देश में रोजगार उपलब्ध नहीं कराए जा सकेंगे तो नक्सलवाद पनपेगा, देश का नौजवान फ्रस्ट्रेशन में आएगा, आत्महत्याएं बढ़ेंगी और अपराध बढ़ेंगे। इसलिए देश को खुशहाल बनाने के लिए सबसे पहली शर्त यह है कि नौजवानों को रोजगार दिया जाए और उन्हें काबिल बनाया जाए कि वो खुद का भी कोई काम कर सके। इकोनॉमी हमारी इस वक्त बहुत अच्छी शेप में नहीं है। भले प्रधानमंत्री कह रहे हैं छठे स्थान पर आ गए, लेकिन आंतरिक व्यवस्था में बाजार में पैसा नहीं है, बहुत मंदी है, नए रोजगार नहीं खुल रहे, अवसर नहीं खुल रहे, नए उद्योग नहीं लग रहे। इसलिए सबसे पहले बेरोजगारी को एड्रेस करना जरूरी है और सबसे पहले गरीबी और किसानों को एड्रेस करना जरूरी है। कांग्रेस ने आधारभूत चीजों पर ध्यान दिया है और वो इन्हें चुनाव का मुद्दा बनाने में अगर सफल हो जाती है तो उससे सफलता मिल सकती है काफी बड़ी।
जी जी अनिल जी, इस घोषणा पत्र को जन आवाज का नाम दिया गया और घोषणा पत्र के कवर पर हम निभाएंगे, जो अपने आप में कांग्रेस की निष्ठा बताता है जनता के लिए। तो एक अहम सवाल यहाँ ये कि भाजपा चूंकि जुमलेबाजों की सरकार कह लीजिए, वादों की फहरिस्त कह लीजिए, इस नाम से मशहूर है, तो क्या इस घोषणा पत्र को टक्कर दे पाएगी भाजपा?
देखिए, टक्कर देने में तो वो पीछे नहीं रहेंगे किसी भी हाल में, क्योंकि बातें करने में और नारे गढ़ने में, और अभी जुमला तो कांग्रेस वाले कहते हैं हमें नहीं उनकी भाषा काम में लेनी चाहिए, लेकिन जो भी वो करते हैं वो करने में उनका एक्सपर्टाइज है, उनका मुकाबला नहीं कर सकती कांग्रेस।
जी
इसलिए कांग्रेस ने जो कुछ प्रस्तुत किया है उसका जवाब वो उससे भारी देंगे, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन सवाल क्रेडिबिलिटी का है, किसके कहे पर जनता विश्वास करेगी।
जी
ये है कि वो कुछ जो कहेंगे उसको जनता मानेगी या ये जो कह गए हैं आज इसको जनता मानेगी, इसी पर चुनाव तय होगा। जी।
जी अनिल जी, तमाम जानकारी देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो एक बार फिर से आप सभी को बता दूं कि आज कांग्रेस ने अपना जन आवाज के नाम से घोषणा पत्र जारी कर दिया और साथ ही घोषणा पत्र के कवर पर हम निभाएंगे, जो अपने आप में कांग्रेस की निष्ठा बताता है जनता के लिए, और पूरे सभी वर्गों का भारत की जनता में खास ख्याल रखा कांग्रेस ने यहाँ पे। और पांच, चूंकि आपको पता है कि कांग्रेस का हाथ का सिंबल है जो अपने आप में पांच चीजों को दर्शाता है, और उसी के तहत पांच थीम के तहत यहाँ पांच बड़े मुद्दे इस घोषणा पत्र के जरिए पेश किए गए जनता के लिए, जिनमें रोजगार अहम मुद्दा था, गरीबी अहम मुद्दा है, किसानों के लिए भी विशेष ख्याल रखा गया। तो आपको बता देते हैं, सौ की जगह डेढ़ सौ दिन मनरेगा योजना मिलेगी और साथ ही किसान का कर्जा नहीं चुकाने पर किसी भी तरह का कोई जमीन कुर्क करना या किसी भी तरह का कोई आपराधिक मामला उन पर दर्ज नहीं होगा। और सबसे बड़ी बात, कोई भी युवा अपना खुद का व्यापार शुरू कर सकता है, किसी भी कंपनी को उसे रजिस्टर करने की जरूरत नहीं है, किसी की परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। तीन साल तक वो अपना बिजनेस स्टैब्लिश कर सकता है बिना किसी गवर्नमेंट की परमिशन के। और साथ ही अगले सरकार बनने के बाद कांग्रेस की सरकार बनती है तो कांग्रेस का कहना है छह महीने में बाईस लाख सरकारी नौकरियां उपलब्ध करवाएंगी। कांग्रेस का जिस तरह से इस मैनिफेस्टो के दौरान जारी करने के दौरान कहना था कि वो सच्चाई पेश कर रहे हैं और सच्चाई के तहत वो दो करोड़ नहीं बल्कि बाईस लाख नौकरियां दे सकते हैं, सरकारी नौकरियां यहां दे सकते हैं।